दोस्तों, ये विजन IAS Mains का ज्वालामुखी Volcano से रिलेटेड क्वेश्चन है। चलिए इसका डिस्कशन करते हैं, ठीक है। यहाँ पर क्वेश्चन दो डायमेंशन में पूछा है, ठीक है। वो इसमें क्या है कि वो स्टूडेंट का जो माइंड का है वो आकलन करना चाहते हैं। देखिए क्वेश्चन से कैसे वो पकड़ने की कोशिश कर रहे हैं कि जो एस्पिरेंट है वो सोचता क्या है। देखिए, अतीत में पृथ्वी के वायुमंडल के निर्माण में ज्वालामुखियों ने क्या भूमिका निभाई है, मतलब जो पास्ट में है, जो ज्वालामुखी है वायुमंडल के निर्माण में उसने क्या कंट्रीब्यूशन दिया है। पहला पार्ट है क्वेश्चन का। अब दूसरा पार्ट देखिए, समकालीन समय में जलवायु परिवर्तन पर ज्वालामुखी गतिविधियों के प्रभाव का सविस्तार वर्णन करिए। अब इसमें जब CO2 से आपका इन्वायरमेंट निर्माण हुआ, हमारा वायु, वायु सॉरी वायुमंडल हमारा एटमॉस्फेयर बना है, तो दूसरा है ये इसमें पॉजिटिव एस्पेक्ट को देना है। और सेकंड एस्पेक्ट देखिए, समकालीन समय में जलवायु परिवर्तन पर ज्वालामुखी गतिविधियों का प्रभाव, तो डेफिनेटली जो सेकंड एस्पेक्ट है जो अभी के समय में इसमें पॉजिटिव कम नेगेटिव ज्यादा आएगा। तो वो ये देखना चाह रहे हैं कि बच्चे क्वेश्चन को आइडेंटिफाई कर पा रहे हैं कि नहीं। आइए इंग्लिश थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। What role have volcanoes played in the formation of earth atmosphere in the past? Elaborate on the impact of volcanic activity on climate change in contemporary times. चलिए कैसे स्टार्ट किए हैं देखते हैं। ज्वालामुखी प्रक्रिया पृथ्वी की अद्भुत घटना है और इसने केवल स्थल खंडों के निर्माण में नहीं बल्कि वायुमंडल के निर्माण में भी अहम भूमिका निभाई है। अब डेफिनेटली गैस निकलते हैं तो बहुत सारे गैस का इरप्शन होता है उसमें, तो उससे एटमॉस्फेयर का निर्माण हुआ। अब लैंड कैसे बनता है, जैसे ज्वालामुखी एक्टिविटी अगर ओशियन में होगी, जैसे जापान का निर्माण कैसे हुआ है, बीच में समुद्र है, जापान एक आइलैंड की तरह है, तो जहाँ समुद्र में आपको बीच में बहुत बड़ा टापू आइलैंड दिखे तो बहुत ज्यादा चांसेस है वो कि वोल्केनिक एक्टिविटी से ही होगी, बहुत ज्यादा चांसेस है, ठीक है। जापान वोल्केनिक एक्टिविटी के द्वारा ही बना हुआ है और इसीलिए वहां पर फिशिंग को ज्यादा प्रमोट किया जाता है। जैसे कि लोग कल्चर होता है ना, कल्चर रीजन पे डिपेंड करता है। अरब में लोग बुर्का इसलिए पहनते हैं कि वहां पे धूल चलती है, तो इसीलिए बुर्का का परंपरा स्टार्ट किया गया है, ठीक है। साउथ में व्हाइट ड्रेस इसलिए पहनते हैं कि साउथ जो हमारा साउथ इंडिया है वो इक्वेटोरियल के नजदीक होता चला जाता है, तो वहाँ हीट ज्यादा पड़ता है। तो व्हाइट क्या होता है, सनलाइट को या फिर हीट को रिफ्लेक्ट कर देता है व्हाइट कलर, और क्या होता है, गर्मी नहीं लगती है। ज्वालामुखी प्र-, प्रक्रिया के द्वारा वायुमंडल को अनेक गैस वरदान में मिले हैं, जिसमें CO2 प्रमुख है। CO2 हमारे वृक्ष तथा वायुमंडल के लिए आवश्यक है। यहाँ तक कि मनुष्य की मानसिक स्थिति तथा शा-, शारीरिक गतिशीलता में भी CO2 की अहम भूमिका निभाते हैं, ठीक है। समकालीन समाज में ज्वालामुखी का वायुमंडल प्रभाव निम्न है। जो कंटेम्प्ररी मतलब हाल में जो है वो उसका क्या इम्पैक्ट पड़ा है, देखिए। ये वायु को प्रदूषित करती है डेफिनेटली। अभी तो ऑलरेडी हम लोग गाड़ियां चला चला के ऑलरेडी एयर पॉल्यूशन कर रहे हैं, तो उससे और भी होगा क्योंकि उसमें बहुत सारे केमिकल होते हैं, धूल कण होते हैं, निकलते हैं जब वो ब्लास्ट होता है तो। इसमें अनेक जहरीले गैस हैं जो जीव जंतुओं तथा मनुष्यों के लिए हानिकारक हैं। ओजोन लेयर के तीव्र क्षरण के लिए उत्तरदायी है।
उसके बाद देखिए, मानव जनित कारणों से सी सी ओ टू वायुमंडल में अधिक बढ़ गई है और ज्वालामुखी इसे और बढ़ाती है। ठीक है, दोनों को मैंने आ, क्या करा, समेट के लिया है। इसमें मानव का भी इम्पैक्ट डाल दिया, ज्वालामुखी का भी इम्पैक्ट डाल दिया। ध्यातत्व हो कि हमें ज्वालामुखी क्रिया को नियंत्रित नहीं कर सकते, लेकिन मानव द्वारा उत्सर्जित सी ओ टू ग्लोबल वार्मिंग को कम कर सकते हैं। ज्वालामुखी क्रिया क्रिया के नकारात्मक प्रभाव के साथ साथ सकारात्मक प्रभाव भी है, लेकिन मानव द्वारा प्रदूषण से सिर्फ नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। इन्होंने साढ़े चार नंबर दिया है पंद्रह में, ठीक है, और बहुत अच्छा मार्क्स नहीं है। यहाँ इन्होंने सुझाव दिया, आपने प्रश्न के दोनों भागों को अच्छे प्रारूप में लिखा है, लिखा तो मैंने सही से अच्छा है। ठोस बिंदुओं के साथ उत्तर को और प्रभावी बनाने का प्रयास करें। तो जो कंटेंट है, बस कंटेंट की कमी हो रही है, कंटेंट की कमी यहाँ पे अगर कहीं ज्वालामुखी एक्टिविटीज़ अगर है इंडिया में चाहे वर्ल्ड में है, वो मैप बता के अगर आपने दिखा दिया, ठीक है, यहाँ भी कुछ सुझाव दिया है, आप इसे पढ़ लीजिए। अगर आपने उसे दिखा दिया तो आपके मार्क्स और इम्प्रूव हो सकते हैं। तो इस तरह से आप आंसर का टैकल कर सकते हैं। खाली समय में अगर आप आंसर इंप्रूव करना चाहते हो, डेली कुछ भी हो सकता है। भारत में महिलाओं की स्थिति सुधारने के सॉरी, भारत में महिलाओं की स्थिति को कैसे सुधारा जा सकता है, बेरोजगारी बढ़ रही है उसको कैसे सुधारा जा सकता है, ठीक है, भारत की इकोनॉमी क्यों स्लो डाउन कर रही है या राइज कर रही है, इन्फ्लेशन का इकोनॉमी पर प्रभाव, ये सब क्वेश्चन लिख के आप खुद ही प्रैक्टिस करिए गूगल में सर्च करके, तो धीरे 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 मेंस में कमांड आता है। मेंटरशिप के लिए डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर दिया है, आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। Thank you and best of luck to all of you.